Hello students, welcome back. You are watching EduOnline, a channel for mathematics and computer. आइए कंटिन्यू करते हैं Chapter-6 Triangles और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 एंड 12 पर Exercise 6.5। रियल लाइफ प्रॉब्लम्स हैं, कैसे हम पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ करने के बाद रियल लाइफ प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं वो हम इन प्रॉब्लम्स में देखेंगे। आइए फर्स्ट 11 को देखते हैं। An aeroplane leaves an airport and flies due north at a speed of 1000 kilometer per hour. कोई एरोप्लेन एयरपोर्ट से उड़ान भरता है किस डायरेक्शन में? नॉर्थ डायरेक्शन में, और उसकी स्पीड कितनी है? 1000 kilometre per hour. At the same time, उसी समय another aeroplane leaves the same airport and flies due west at a speed of 1200 kilometer per hour. उसी समय दूसरा प्लेन उसी एयरपोर्ट से वेस्ट डायरेक्शन में उड़ान भरता है और उसकी स्पीड है 1200 kilometre per hour. How far apart will be the two planes after one whole and one upon two hours? दोनों plane one whole and one upon two hours के बाद एक दूसरे से कितनी दूर होंगे ये हमें पता करना है। तो इसकी पहले हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं। जैसा कि हम जानते हैं मैप में हम नॉर्थ ऊपर की तरफ शो करते हैं, साउथ नीचे, ईस्ट हमारे राइट साइड में और वेस्ट हमारे लेफ्ट साइड में। सो ओ लेट हम मान लेते हैं O is the airport. O क्या है? एयरपोर्ट है। तो एक प्लेन जो यहाँ से ओ से उड़ान भरेगा नॉर्थ डायरेक्शन में, मान लेते हैं वो ए तक जाएगा, और जो ओ से वेस्ट डायरेक्शन में भरेगा वो कहाँ तक पहुँच रहा है? बी तक। ओ ए हमने कम ली है और ओ बी हमने ज़्यादा ली है, क्योंकि समय बराबर है और स्पीड दूसरे प्लेन की ज़्यादा है, तो स्पीड ज़्यादा है तो डिस्टेंस भी ज़्यादा कवर करेगा। So in this case we have to calculate A B. हमें ये ए बी पता करना है। अब ए बी हम कैसे पता कर सकते हैं? आप देखेंगे जो हमारी ये साइड्स होती हैं इनके बीच में 90 का एंगल बनता है। So this O A B is a right angle triangle. यदि हमें ओ ए और ओ बी पता चल जाए तब हम ए बी पता कर सकते हैं आसानी से, पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ करेंगे। सो ओ ए और ओ बी है क्या? O A is the distance travel by the first plane. पहले प्लेन ने first one whole and one upon two hour में कितनी डिस्टेंस कवर की, this is the O A. And second plane कितनी डिस्टेंस कवर करेगा one whole and one upon two hour में, दैट इज ओ बी। और डिस्टेंस पता करने के लिए हमें स्पीड और टाइम दोनों दिए गए हैं, तो स्पीड और टाइम की मदद से हम डिस्टेंस पता कर सकते हैं। वही करेंगे। Distance travel by the plane flying towards north in one whole and one upon two hours. जो नॉर्थ डायरेक्शन में उड़ रहा है प्लेन वह one whole and one upon two hours में कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, वो कितनी होगी?
Speed multiply by time. Distance का फॉर्मूला होता है स्पीड मल्टीप्लाई टाइम। स्पीड है 1000 किलोमीटर per hour और टाइम है हमारा 1 whole and one upon two hours. अब ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में सिंपल में चेंज करेंगे तो टू वन जा two and one three upon two मिलेगा और जो डिस्टेंस आएगी वो किसमें आएगी, किलोमीटर में, क्योंकि स्पीड किसमें है हमारी, किलोमीटर per hour में, इसीलिए टाइम हमने यहाँ पर आवर में रखा। अगर हमारी स्पीड मीटर पर सेकंड में होती तो टाइम हमें यहाँ पर सेकंड में रखना होता और स्पीड हमारी किसमें मिलती, मीटर में। अब ये 2 इस 1000 को कैंसिल कर सकता है 500 टाइम और 500 की 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा 1500 kilometre. So this O A will be the 1500 kilometre. Easily we can calculate O B. Similarly distance travel by the plane flying towards west in 1 whole and 1 upon two hours, how much, कितनी होगी, वही फॉर्मूला यूज करेंगे, स्पीड मल्टीप्लाई टाइम। इस प्लेन की स्पीड कितनी थी, 1200 और टाइम कितना है 1 whole and one upon two hour, same time है। फिर से इसको मिक्स्ड में चेंज करेंगे, थ्री अपॉन टू मिलेगा हमें। Now this 2 will cancel this 1200, how much time, 600 times. 600 की 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, 1800 kilometre. So O B will be the 1800 kilometre. Now in this right triangle O A B we use Pythagoras theorem. क्या मिलेगा हमें, ए बी स्क्वायर मतलब हाइपोटेनस का square is equal to O A square plus O B square. O A कितनी है 1500 किलोमीटर, ओ बी कितनी है 1800 किलोमीटर। रिप्लेस करेंगे उनकी वैल्यू से, इसका स्क्वायर करेंगे तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर 15 और जब इस तरीके से आपको लास्ट में 0 0 मिले तो जो नंबर है उसका स्क्वायर आप करें। 15 का स्क्वायर कितना होगा 225 और जितने जीरोज आपके पास हैं 2 हैं तो वो कितने हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे, 4 हो जाएंगे। ऐसी 18 का स्क्वायर होता है 324 और 2 जीरोज यहाँ पर हैं तो कितने जीरो हो जाएंगे, 4 जीरोज यहाँ पर हमें मिलेंगे जब हम इसका स्क्वायर करेंगे। तो स्क्वायर यदि आप किसी नंबर कर रहे हैं उसमें नंबर ऑफ जीरोज क्या होते हैं, डबल हो जाते हैं। Now we add them, add करेंगे तो मिलेगा 549 एंड 4 टाइम 0 किलोमीटर स्क्वायर। अब ये तो ए बी स्क्वायर की वैल्यू है और हमें किसकी पता करनी है, ए बी की वैल्यू पता करनी है। तो ए बी स्क्वायर से ए बी कैसे मिलेगा, इसका स्क्वायर रूट लेंगे, स्क्वायर रूट एक साइड ले नहीं सकते, दोनों साइड लेंगे। सो यदि हम इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो इधर तो हमें मिलेगा ए बी और जब आप 549 एंड 4 टाइम्स 0 का स्क्वायर रूट निकालेंगे by using the prime factorization method तो आपको मिलेगा 361 kilometre. So what was this A B, क्या थी ये A B, it was the distance between the planes. So therefore the distance between these planes will be 300 under root 61 kilometer after 1 whole and 1 upon 2 hours. 1 whole and 1 upon 2 hours के बाद कितनी डिस्टेंस होगी उनके बीच, 300 अंडर रूट 61। ए बी पर ही आपको आंसर नहीं छोड़ना है, आपको लास्ट में ये स्टेटमेंट लिखना जरूरी है, आपको लिखना चाहिए।
नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। Two poles of height 6 metre and 11 metre stand on a plane ground. दो कोई पोल हैं, एक 6 मीटर उसकी हाइट है और दूसरे की 11 मीटर है, किसी प्लेन ग्राउंड पर वो खड़े हुए हैं। If the distance between the feet of the poles is 12 metre, यदि उनके फीट के बीच की डिस्टेंस 12 मीटर है, find the distance, distance between their tops, तो उनके टॉप्स के बीच में कितनी डिस्टेंस होगी। तो इसके लिए first we draw the figure. Let A B as the first tower and C D is the second tower. Height इनके 6 मीटर और 11 मीटर है। दोनों के बीच की फुट के बीच की डिस्टेंस, फुट क्या होगा ए और इसका फुट सी, तो ए और सी के बीच की डिस्टेंस कितनी है 12 metre. And what we have to calculate the distance between their tops. इसका टॉप क्या है बी और इसका क्या है D. It means we have to calculate B D. How can we do this? इसके लिए हमें कंस्ट्रक्शन करनी होगी। We draw B E parallel to A C. एक बी ई हम लाइन ड्रॉ करेंगे जो पैरेलल होगी ए सी के। अब बी ई ए सी के पैरेलल है और ए बी सी ई के पैरेलल है। क्यों है? क्योंकि ये दोनों एल्टीट्यूड हैं। एक ही लाइन पर यदि दो एल्टीट्यूड आप ड्रॉ करते हैं तो वो दोनों पैरेलल होते हैं। So now in this quadrilateral B E C A, opposite sides are parallel, opposite side parallel हैं। So that will be a parallelogram. ये क्या होगा? एक पैरेललोग्राम होगा और पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड इक्वल होती हैं। So this C E will be 6 metre and this B E will be 12 metre. अब ये हमने क्यों किया? ये इसलिए किया हमने क्योंकि देखेंगे बी ई क्यों ड्रॉ, ड्रॉ की हमने, क्योंकि पहले हमारे पास कोई राइट एंगल ट्रायंगल नहीं था, लेकिन यदि बी ई हमने ड्रॉ की तो ये बी ई डी क्या होगा? एक राइट ट्रायंगल होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये एल्टीट्यूड है, मीन्स ये 90 होगा और ये बी ई ए सी पैरेलल हैं तो ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल होगा इसके, दैट विल आल्सो बी 90। यह भी क्या होगा? 90 होगा। एंगल ई क्या होगा आपका? 90। So now this will be a right triangle B E D, और यदि बी ई और ई डी हमें पता हो तो हम बी डी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसीलिए हमने इसको पैरेललोग्राम प्रूव किया पहले, और बी ई कितनी ले ली यहाँ से 12। अब ई डी कितनी होगी? अगर हम डी सी कंप्लीट में से ये 6 माइनस करें, 11 में से 6 माइनस करें तो 5 मीटर हमें क्या मिलेगी? ई डी मिलेगी। So now easily we can calculate B D. जो हमने किया वो यहाँ पर लिखेंगे। Let C D and A B be the poles of height 11 metre and 6 metre, ये दोनों पोल्स हो गए। We draw D B E parallel to A C, B E A C के पैरेलल ड्रॉ की, इससे हमें क्या मिलेगा? B E 12 metre and C E 6 metre. From the figure it can be observe that D E is equal to 11 minus 6 कितनी होगी? 5 मीटर। अब आसानी से हम इस ट्रायंगल बी ई डी में पाइथागोरस थ्योरम यूज कर सकते हैं। So applying Pythagoras theorem for triangle B D E we obtain क्या मिलेगा हमें?
बी डी स्क्वायर मतलब हाइपोटेनस का square is equal to D E square plus B E square, मतलब उसकी बची हुई दोनों साइडों के स्क्वायर का sum. And we have the value of D E and B E 5 metre and 12 metre, तो 5 मीटर का स्क्वायर यहाँ से मिलेगा, 12 मीटर का स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा। ओपन करेंगे तो क्या मिलेगा, 25 प्लस 144, और मीटर स्क्वायर यहाँ से भी आएगा, मीटर स्क्वायर यहाँ से भी आएगा, तो हमने यहाँ पर कॉमन लिख दिया। Now we add them, we get 169 metre square and this also written as 13 metre and whole का स्क्वायर। 169 मतलब 13 का स्क्वायर और ये मीटर स्क्वायर था, सो दोनों का हमने क्या किया, यहाँ पर कंप्लीट स्क्वायर लिख लिया। ये आपको 20 तक एटलीस्ट स्क्वायर रूट लर्न होने चाहिए, 1 से लेकर 20 तक किसका स्क्वायर रूट क्या होता है, सॉरी किसका स्क्वायर क्या होता है। तो 13 का स्क्वायर कितना होता है, 169। चूंकि हमें यहाँ पर अभी स्क्वायर रूट कैलकुलेट करना है, हमें बी डी कैलकुलेट करनी है, बी डी स्क्वायर नहीं, तो इसलिए हमने यहाँ पर भी क्या किया, होल स्क्वायर बना लिया। अब आसानी से स्क्वायर रूट लेंगे तो दोनों तरफ के स्क्वायर हट जाएंगे, मिलेगा B D is equal to 13 metre. And what was the B D? It was the distance between the tops of the poles, poles के टॉप के बीच की डिस्टेंस। तो हम लिख देंगे therefore the distance between their tops is 13 meter. So this way we can use Pythagoras theorem to solve our real life problems. और पाइथागोरस थ्योरम का कैसे हम यूज़ करने के बाद कुछ अदर रिलेशन प्रूव कर सकते हैं, वो हम अगली वीडियो में जो हमारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स हैं, उनको आप ज़रूर देखें, उनमें हम डिस्कस करेंगे another use of Pythagoras theorem. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तब वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और साथ ही साथ यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पर नए हैं, तब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करने के बाद आप बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन इंस्टेंटली मिल सकें।